Consider the following statements. Archaeological remains of the Harappan port town of Lothal are located along the river Sabarmati in the Gulf of Cambay. ये कहता है कि जो लोथल पोर्ट टाउन है, आपको ये पता है इतिहास में कि लोथल नाम की एक जगह थी जो इंडस वैली की साइड थी, ये अपने आप में एक पोर्ट टाउन था और ये किस नदी के किनारे था, ठीक है। तो ये साबरमती नहीं है, यहाँ पे भोगवा होना चाहिए, ये रिवर भोगवा की कहानी है, ठीक है। तो ये अपने आप में ठीक नहीं है। दूसरा, इसको बाहर करो। Kalibangan town is located on the bank of Ghaggar, ये सही है। दृशाद्वती भी इसको कहते थे, ठीक है। तो जो लोग आप पुराने एनसीईआरटीज पढ़ते हैं उनको ये दृशाद्वती भी पता होगा। In the Hanumangarh district of Rajasthan, तो ये भी ठीक है। Banawali is known for terracotta replica of plough, मतलब क्या है? मतलब ये कि हल्का एक खिलौना, हल एक खिलौने के शेप में, इसे हम बोलते हैं टेराकोटा रेप्लिका। अब टेराकोटा मतलब मिट्टी का बना हुआ, आग में पका हुआ, ठीक है। तो टेराकोटा रेप्लिका ऑफ प्लाउ कहाँ से मिला था? बनवली से, और ये एकदम सही है। चौथा, Kalibangan has given the evidence of the earliest ploughed agriculture field ever revealed through excavation. तो देखो कालीबंगन वो जगह है जहाँ पर भूमि का एक प्लॉट मिला जिसमें कि जुताई के निशान हैं, और ये इस सीक्वेंस में सबसे अर्लीस्ट जुता हुआ खेत माना जाता है, और ये बात भी सही है। An inscription comprising ten large size sign of Harappan script were found from the Dholavira of the Harappan script. तो मतलब देखो ये कहता है कि धोलावीरा जो जगह थी, हड़प्पन आ, एक प्लेस था जो वर्तमान गुजरात में पाया जाता, मिलता है कहाँ पर? तो कच्छ रीजन में, पता होना चाहिए। वर्तमान गुजरात के कच्छ रीजन में ये धोलावीरा स्थान पड़ता है। इंपॉर्टेंट है बिकॉज धोलावीरा के रिगार्डिंग कई सारे डेवलपमेंट हुए हैं, ठीक है। तो गुड इवनिंग अनामिका। तो धोलावीरा में दस बड़े साइज के हड़प्पन स्क्रिप्ट पाए गए हैं। तो देखो जैसे कि हमको पता है कि हड़प्पन लोग पढ़ना लिखना जानते थे, लेकिन हम उनकी स्क्रिप्ट को आज तक नहीं पढ़ सके। दोनों अलग बातें हैं, वो पढ़ना लिखना जानते थे ये अलग बात है, और हम उनकी स्क्रिप्ट को डेसिफर नहीं कर सके, पढ़ नहीं सके, ये अलग बात है, ठीक है। कथन सही है। ऐसे टेन लार्ज साइज के जो साइन है हड़प्पन स्क्रिप्ट के वो धोलावीरा से ही मिले। तो ये आपको फोर फैक्ट है, इनमें प्लेसेस और उनकी रिलेवेंस ये आपको नोट कर लेना चाहिए। Dholavira, ten large size script, Kalibangan, ploughed field, replica of plough, Banawali, Kalibangan, Ghaggar river. इस तरह के छोटे छोटे फैक्ट अगर आप लिख लेंगे तो ये निश्चित आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास two, three, four and five correct हैं। अब यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन विकल्प हैं कि इसमें से कितने सही हैं, तो जहाँ पे फोर होगा वो सही है, ठीक है, डी आंसर है।
यस, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भोगवा रिवर में है Lothal. Select the most appropriate statement about the writing. लेखन के बारे में, लेखन प्रणाली के बारे में सबसे उपयुक्त कथनों का चुनाव करना है। People of Sumerian civilization were first to develop the art of writing in proper system. यानी कि सुमेरियन सभ्यता के लोग सबसे पहले लेखन शैली के बारे में परिचित हैं और ये कथन सही है। दूसरा, Sumerian primary script were very evolved. No, it was very premature at primary stage. Primary level के थे, बहुत प्रीमेच्योर थे सुमेरियन लिपि और बहुत ज़्यादा विकसित नहीं थी, ठीक है, तो ये बात ठीक नहीं है। दूसरा, Cuneiform script of China is generally known as one of the earliest system of writing. तो क्यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट चाइना की नहीं है, ये सुमेरियन की है, ठीक है, किसकी है? सुमेरियन की, तो ये भी गलत हो जाता है। इस तरह से हमारा केवल एक स्टेटमेंट सही होगा and that is first, only one, ठीक है। चलिए third, which of the following ancient town is well known for its elaborate system of water harvesting? देखो इन्हीं शब्दों पे ध्यान दो, वाटर हार्वेस्टिंग की बात कहाँ पे सबसे पहले आपको पता चलती है, ठीक है, and a series of dams channelizing water into connected reservoirs. इस हड़प्पन सिटी में रिजर्वायर होते थे, डैम होते थे और वो डैम रिजर्वायर तक पानी सप्लाई करते थे और इस तरह की वाटर हार्वेस्टिंग की व्यवस्था थी। कहाँ पे ये डेवलप्ड फॉर्म की चीज़ें थी? तो धोलावीरा, इसके बारे में अगर आपने पढ़ा है तो ठीक है, धोलावीरा में कन्वेंशनल फॉर्म की अपने आप में वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम थे। इस तरह से ए आपका उत्तर सही हो जाएगा। देखो ये इतिहास है, इसमें काफ़ी चीज़ें आपको याद करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। Question number 4, Bhimbetka caves shows the continuity of human evolution from the lower Paleolithic period to the Mesolithic period to the Chalcolithic period. Why? Bhimbetka caves को ऐसा क्यों बोला जाता है कि इसमें lower Palaeolithic, Mesolithic and Chalcolithic तीनों काल के एवोल्यूशन पाए जाते हैं? क्या प्रतीक है वहाँ पे, ठीक है। तो हमको इसमें कुछ चीज़ें देखनी पड़ेंगी। तो वहाँ पे टूल्स एंड इम्प्लीमेंट्स यानी कि उपकरण और औजार, ये तीनों काल के मिलते हैं, मतलब लोअर पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक और कालकोलिथिक तीनों पीरियड के। दूसरा, there are large number of Shankha Lipi inscription.
अगर आपको शंख लिपि की इंस्क्रिप्शन के बारे में कुछ चीज़ जाना है तो ये जानिए कि ये ईसा पूर्व की बात की है, ठीक है, ये बात की है, यानी कि ये ईसवी के शतक के समय की है, ठीक है, जिसको हम सीई बोलते हैं। ये ईसा पूर्व की बात की है और ईसवी के पीरियड की है और नॉर्मली फोर टू एट्थ सीई की मानी जाती है, ठीक है। इसके अलावा ये दक्षिण भारत में नहीं पाई जाते, तो शंख लिपि के बारे में हम भीमबेटका के रेफरेंस में लिंक नहीं कर सकते, क्योंकि भीमबेटका अपने आप में बहुत पुराना है शंख लिपि की तुलना में, इसलिए ये गलत हो जाता है। केवल हमारा एक कथन सही होगा और ऊपर हमें दिखाई दे रहा है वन ओनली, सो आंसर हमारा ए आ जाएगा। नेक्स्ट, हाँ यहाँ पे देख सकते हैं कि जो शंख लिपि है वो अपने आप में सेल स्क्रिप्ट हुआ करते थे और हाँ ये ब्राह्मी कैरेक्टरिस्टिक्स की थी, ये अक्रॉस द इंडिया पाई जाती थी fourth to eighth century CE में, except south India, south India में नहीं है। Question number five, which of the following is not a Harappan site. इनमें से कौन सी हड़प्पन साइट नहीं है? यूपीएससी 2019 में पूछा गया है। एक बात जैसे कि मैंने बताया था कि हर पेपर में पाँच से आठ के आसपास यूपीएससी के आए हुए क्वेश्चन रहेंगे, तो अगर आपने पीवाईक्यू कहीं और से नहीं किया है तो यहाँ पे ध्यान देना, ठीक है। इनमें से कौन सा हड़प्पन साइट नहीं है? कोट दीजी, चन्हूदाड़ो है, कोट दीजी है, सोहगौरा नहीं है, देसलपुर है। ये सोहगौरा क्या है? सोहगौरा कॉपर प्लेट है अशोका की, कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है अशोका की, मौर्यन रूलर अशोका। ये सोहगौरा कहाँ पाया, पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश का जो गोरखपुर स्थान है, जहाँ से बाबा योगी आदित्यनाथ जी हैं, गोरखपुर, ये है सोहगौरा, ठीक है। तो इस तरह से आ, कौन सा नहीं है, हमारा आंसर हो जाएगा C. Six, consider the following with reference to plan painted grey ware PGW. आइए देखते हैं पेंटेड ग्रे वेयर के बारे में। Painted grey ware is a predecessor of black and red ware culture. देखो PGW belong to Vedic period. Black and red ware, इसको आरबीडब्ल्यू भी कहते हैं, ये बिलोंग करती है Indus Valley Civilization को, ठीक है। तो अगर आपको पता है कि आरबीडब्ल्यू यानी कि ब्लैक एंड रेड वेयर वो Indus Valley Civilization के टाइम की है, तो पीजीडब्ल्यू प्रीडिसेसर कैसे हो सकता है? यानी कि पीजीडब्ल्यू काले और लाल बर्तन से पहले के कैसे हो सकते हैं? ठीक है ना, पूर्ववर्ती, तो पूर्ववर्ती तो हो नहीं सकता बिकॉज वो उसके बाद का है। इंडस वैली पहले थे, यानी कि आरबीडब्ल्यू पहले थे, यानी कि आरबीडब्ल्यू प्रेडिसेसर थे, black and red ware predecessor थे, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, those were high quality metal work, not metal work. ये मिट्टी के मृद भांड होते थे, ठीक है, मिट्टी के बर्तन, मेटल वर्क नहीं है, इनको बोलते थे मृद भांड, ठीक है, मिट्टी के बर्तन, मेटल वर्क नहीं है, ये दोनों बाहर करो। उसके बाद थर्ड, पीजीडब्ल्यू संस्कृति गांव और शहर दोनों बस्तियों से जुड़ी है। हाँ, वैदिक पीरियड में जो स्मॉलर अर्बन एरियाज थोड़े थोड़े डेवलप थे, otherwise they were mostly villages, है ना। आपको पता है कि वैदिक सिविलाइजेशन ग्रामीण सिविलाइजेशन है, ठीक है, बट पीजीडब्ल्यू उसके बाद के, उसके पहले के और खासतौर से उत्तर वैदिक काल में जो छोटे छोटे अर्बन सेंटर डेवलप होना शुरू हुए थे, तो अर्बन सेंटर को भी यानी कि टाउन सेटलमेंट को भी बिलोंग करते हैं एंड विलेज को तो करते करते हैं, ये सही है, ये गलत है। PGW sites can be found in Ganga basin, तो आपको पता है कि Vedic civilization and later Vedic civilization Ganga basin पे डेवलप हुई है, तो ये सही होगा। तीन और चार ये उत्तर हो जाएगा आपका। Seven, consider the following statements. The the knowledge of script and town planning of Indus Valley Civilization was not as developed as Aryan. ये कहता है कि स्क्रिप्ट और टाउन प्लानिंग आर्यन की ज़्यादा डेवलप थी वैदिक Indus Valley Civilization से। तो देखिए स्क्रिप्ट के बारे में हमें पता नहीं कि Indus Valley Civilization की स्क्रिप्ट एग्जैक्टली क्या थी, तो उसके बारे में हम कमेंट नहीं कर सकते। लेकिन टाउन प्लानिंग वैदिक यानी कि वैदिक आर्यंस की तुलना में Indus Valley Civilization की ज़्यादा इवॉल्व थी, इसलिए ये कथन गलत होगा। ठीक है, Indus Valley Civilization की जो टाउन प्लानिंग है वो वैदिक सिविलाइजेशन ज़्यादा इवॉल्व थी। क्यों? कि Indus Valley Civilization urban civilization थी, वैदिक सिविलाइजेशन रूरल सिविलाइजेशन। तो हम इस तरह से ये नहीं कह सकते कि Indus Valley Civilization was not as developed, ये बात गलत। ठीक है, different archaeological places pieces of evidence of pottery have been found in the early settlement of Mehrgarh from Indus Valley Civilization. तो ये कहता है कि मेहरगढ़ से कई आर्कियोलॉजिकल पीसेस पाए गए हैं जो पॉटरी के संकेत देते हैं, और ये बात सही है। ठीक है, और वो पॉटरी किस तरह की थी तो याद रखना आर पी डब्ल्यू यानी कि ब्लैक एंड रेड वेयर। ठीक है, ब्लैक एंड रेड वेयर।
Three, the red potteries painted with black figure were the speciality of Aryan civilization. No, Aryan civilization यानी कि वैदिक सिविलाइजेशन की जो पॉटरी का स्टाइल था वो पीजीडब्ल्यू था, पेंटेड ग्रे वेयर। पीजीडब्ल्यू का मतलब गेरुए कलर के मृदभांड, ठीक है, गेरुए, गेरुए कलर के मिट्टी के बर्तन, उन, उनको हम बोलते हैं पीजीडब्ल्यू। ये बात गलत है। रेड पॉटरी किसका है? तो रेड पॉटरी जब भी बात आएगी तो आप Indus Valley Civilization के साथ अपने आप को कनेक्ट करेंगे, ठीक है, और उसमें ब्लैक डिजाइन होती थी, ध्यान रखेंगे Indus Valley Civilization. केवल दूसरा कथन सही है, तो उत्तर हमारा हो जाएगा ए, केवल एक कथन सही है इसलिए। Okay, eighth, with reference to difference between culture of Rigvedic Aryan and Indus Valley people, which of the following statements are correct? UPSC 2017 का क्वेश्चन है ये, ठीक है। Rigvedic Aryans used the coat of mail and helmet in warfare. The people of Indus Valley Civilization did not leave any evidence of using them. ये बात ठीक है, क्यों? क्योंकि Indus Valley Civilization कहीं युद्ध में इंगेज हों ऐसे प्रूफ नहीं मिलते हैं, और जो ऋग्वैदिक आर्यंस हैं उनके बारे में ऐसे एविडेंस मिलते हैं कि वो वार प्रैक्टिसेस को जानते थे और वो कुछ न कुछ वार इक्विपमेंट्स एंड टूल्स जैसे कि मेल्स एंड हेलमेट्स का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। ये कोट ऑफ मेल मतलब पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले कोट, मेल कोट ये, और हेलमेट जो युद्ध के दौरान पहने जाते थे, ठीक है। और उसकी एक बड़ी वजह थी क्या, Indus Valley Civilization के जो लोग थे वो लोहे से परिचित नहीं थे, जबकि वैदिक सिविलाइजेशन के लोग थे वो लोहे से परिचित थे। ये इसके पीछे एक बड़ा कारण है, ठीक है। और साथ में वार प्रैक्टिसेस की जैसे मैंने बात बताई कि Indus Valley Civilization युद्ध के बारे में ज़्यादा समझ रखते थे, ऐसा कुछ मिलता नहीं है प्रूफ, ठीक है। एंड, uh, आइए देखते हैं next. Rigvedic Aryans knew gold सही है, सिल्वर सही है, कॉपर सही है। Indus Valley people knew only copper and iron, ये ओनली हटा दो, कॉपर सही है, आयरन गलत है। इस तरह से ये कथन भी हमारा गलत हो जाएगा। हमने देखा कि पहला सही है, दूसरा गलत है। तीसरे कथन पे आते हैं। Rigvedic Aryans had domesticated the horse, यानी कि ऋग्वैदिक आर्यंस ने घोड़ों का पालन किया, ये सही है, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि उनको युद्ध की थोड़ी बहुत समझ थी और वो घोड़े का इस्तेमाल करते थे। वैसे भी अतीत ये बताता है कि ऋग्वैदिक आर्यंस वो पश्चिम से आए, पश्चिम से उन्होंने भारत में प्रवेश किया और इनकी उपस्थिति के कुछ साक्ष्य ईरान में भी मिलते हैं, मध्य एशिया में मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से एक मूवमेंट पता चलता है और नॉर्मली इतिहास में के माध्यम से बिलीव, बिलीव किया जाता है कि ओरिजिनली ये काकेसस माउंटेन से आए। कौन? ऋग्वैदिक आर्यन। वो बिना घोड़े के आए होंगे क्या? इस बात की कम संभावना लगती है। अब लिखा है कि no evidence of Indus valley people have been aware of this animal. Indus valley people के लोग घोड़े को जानते थे, ऐसा कोई प्रूफ नहीं मिलता है, और ये बात सही है। ठीक है, तो इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा वन एंड थ्री, यानी कि टू स्टेटमेंट्स। देखते हैं कैसे विकल्प हैं। एक बात ध्यान रखना, अगर ये कहा जाए कि इंडस वैली पीरियड में घोड़े की कोई साक्ष्य नहीं है, तो ये बात गलत है, क्योंकि घोड़े के साक्ष्य तो कम से कम दो जगह से मिले, लेकिन उसे ये स्टैब्लिश नहीं होता क्या इंडस वैली पीपल के लोग घोड़ों के उपयोग से परिचित थे कि नहीं। घोड़ों के साक्ष्य मिलना एक बात है, उसके उपयोग से परिचित होना दूसरी। एनिमल जंगल में हो सकता है, है ना? तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि एनिमल के साक्ष्य हैं तो इंडस वैली के लोग उसे यूज ही करते थे। यूज करते थे या नहीं करते थे, ये स्टैब्लिश होना आवश्यक है। और वो ना तो उनके मुहरों से कुछ मिलता है, ना कोई प्रतीक जो वो बनाते थे उससे कहीं मिलता है, ना किसी खिलौनों से ऐसा कोई प्रूफ मिलता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग घोड़े के प्रयोग से परिचित। नो, ऐसा कोई प्रूफ नहीं मिलता, इसलिए कथन सही है। ठीक है, no evidence, one and three, B will be the answer. Question number nine, Indus valley civilization which was placed on the bank of river river. देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन किन किन नदियों के आसपास फैली थी, तो इंडस उसी के नाम पे सिंधु है, चिनाब एंड झेलम। तो ये, ये जितनी जो पंजाब की पांच नदियां हैं, तो जम्मू एंड कश्मीर मांडा है ना, जम्मू एंड कश्मीर मांडा उसमें कहा जाता था। तो यहाँ से लेकर मेरठ, जिसका नाम था आलमगीरपुर, तो मेरठ के पास कौन सी नदी है? यमुना। तो ये गंगा गलत है, अगर यहाँ पे यमुना होता तो सही होता। ठीक है, गंगा गलत है, वन टू थ्री आंसर होना चाहिए, C will be the answer. Which of the which of these are chief difference between Mesolithic and Neolithic culture? Mesolithic and Neolithic culture के बारे में इनमें से कौन कौन से महत्वपूर्ण अंतर को व्यक्त करते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पे हैं हम लोग। Hunting gathering pattern of life not began not before Neolithic period. कहता है कि नव पाषाण काल के पहले हंटिंग और गैदरिंग शुरू नहीं हुआ, ये गलत है, क्योंकि हंटिंग एंड गैदरिंग ये तो पैलियोलिथिक पीरियड से चालू है, ठीक है। मेसोलिथिक पीरियड में डोमेस्टिकेशन शुरू हो गया, तो ये बात अपने आप में गलत होगा। Mesolithic culture did not practice domestication, तो ये हमको पता है कि मेसोलिथिक कल्चर में ही डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हो गया था, पशुपालन स्टार्ट हो गया था, ये गलत हो जाएगा। The use of blow sorry bow and arrow, यानी कि धनुष और बाण यानी कि तीर, can not be found in Mesolithic culture unlike Neolithic. Of course they were found, इन्हीं के हेल्प से तो वो शिकार करते थे, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। वन टू थ्री तीनों गलत हैं। Evidence of pottery is absent from Neolithic culture. Pottery तो नियोलिथिक कल्चर से पहले से मिलने लगी थी, पैलियोलिथिक पीरियड में भी पॉटरी की थोड़ा बहुत उपयोग शुरू हो गया था, तो ये गलत है, ठीक है, इसको भी बाहर करो। वन, अच्छा सभी गलत हैं तो नन ऑफ द अबव सही होगा, ये आंसर होगा। फाइन। आप लोग कोई बात आपको लगता है कि रिपीट करने की ज़रूरत है, कोई कॉन्सेप्ट इस्टेब्लिश नहीं हुआ, कोई चीज़ समझ में नहीं आई है, तो वो आप लोग बोलेंगे, ठीक है। हाँ, इसके बारे में अगर आप और ज़्यादा डिटेल में लर्निंग लेना चाहते हैं तो वो यहाँ से आपको प्राप्त हो सकता है, ठीक है। चलिए।